अंत्रिक्ष की गहरायों से धर्टे की और एक बहुत बड़ा उलका पिंड आ रहा है इस उलका पिंड की गती इतनी ज्यादा है कि अगर धर्टी पर गिरे तो करे किरोमिटर तक तबाही मचा सकता है अगर समुंदर में गिरेगा तो बड़ी सुनामी पैदा कर सकता है इसके धर्टी की तरफ आने में बस कुछी घंटे बागी है इस उलका पिंड की गती 13 किलोमेटर प्रती सेकंड है यानि करीब 46,500 किलोमेटर प्रती घंटे की रफ्तार यह उलका पिंड दिली की कुतुब मि से 3 गुना बढ़ा है इस एस्टवरॉइड का नाम है 2010 & Y 65 यह 1017 फीट लंबा है यानि स्टेट्यो आफ लिबर्टी से करीब 3 गुना और कुतुब मिनार से करीब 4 गुना पढ़ा स्टेट्यू अफ लिवर्टी 310 फीट है और कुतुब मिनार 240 फीट लंबा है यह एस्टोर आज यानि 24 जुन 2020 की दोपहर 12 बचकर 15 मिनिट पर प्रित्वी की करीब से गुज़रेगा अमेरिक अंतरिक्ष एजनसी नासा का अनुमान है कि धर्ती से करीब 37 लाख किलोमेटर की दूरी से निकलेगा लेकिन अंतरिक्ष विज्ञान में इस दूरी को ज्यादा नहीं माना जाता हरांके धर्ती को इस उलकापिट से कोई खत्रा नहीं है नासा के विज्ञानिक उन सभी एस्टरोइड को धर्ती के लिए खत्रा मानते हैं जो 55 लाख किलोमेटर की दूरी के अंदर से निकलते हैं इन तेज रफ्तार से गुज़रने वाले खगोली पिंडो को Near Earth Object NEO कहते हैं सूर्य के चारुत तरफ चगर लगाने वाले छोटे छोटे खगोली पिंडो को एस्टरोइड या शुद्र ग्रिया कहते हैं जून में एस्टरोइड गुज़रने की ये तीसरी घटना है पहला एस्टरोइड 6 जून को धर्ती के बगल से गुज़रा था से करीब 30,000,000 km दूरी से निकला था आपको बता दें कि 2013 में चल्या बिंस एस्टरोइड रूस में गिरा था इसके किरने से 1000 से जाद लोग घाल हुए हजारों घरों की खिर्किया और दर्बाजे भी तूट गाए अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई तो से लाइक और शेयर करें साथ ही अपने व्यूज आमें कमेंट करके ज़रूर बताएं सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसे ही लेडिस्ट और इंटस्टिंग निउस के लिए